हेलो क्लास, आज मैं जिस चैप्टर पे यहाँ पर बात करने जा रही हूँ, जिस चैप्टर की यहाँ व्याख्या की जाएगी, वो है आपका पाठ बारह, संबंध कारक, षष्ठी विभक्ति। पिछले लेक्चर में मैंने आपको पंचमी विभक्ति के बारे में बताया था, जिसका मतलब क्या होता है, जब कोई वस्तु या कोई व्यक्ति जिस स्थान से अलग होता है तो वहाँ क्या होता है आपका पंचमी विभक्ति, अपादान कारक। अब हम आज बात करेंगे संबंध कारक पर, यानी षष्ठी विभक्ति, जिसका मतलब ये होता है जब किन्हीं दो वस्तुओं के बीच में संबंध होता है या किन्हीं दो व्यक्तियों के बीच में संबंध होता है तो वहाँ पर संबंध कारक यानी कि षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इसका चिन्ह होता है का, के, की। इसको हम कैसे पहचानते हैं? जब कोई वाक्य लिखते समय या बात करते समय का, के, की का प्रयोग होता है तो यह वहाँ पर क्या होता है? षष्ठी विभक्ति होता है, संबंध कारक होता है। आइए इसको देखते हैं। एतत् दिल्ली नगरम अस्ति, यह दिल्ली नगर है। अत्र एव राष्ट्रमंडल क्रीड़ा 2010 भविष्यन्ति। अत्र एव यहाँ ही राष्ट्रमंडल क्रीड़ा, राष्ट्रमंडल खेल 2010 भविष्यन्ति होंगे। तदैव तु तभी तो दिल्ली सर्वकार, दिल्ली सरकार अस्य नगरस्य इस नगर की शोभाम वर्धयितुम, शोभा को बढ़ाने के लिए प्रयत्नशील अस्ति, प्रयत्नशील है। नवीना सेतवा, नए सेतु, सुरम्य मार्ग, सुंदर मार्ग, राजमार्ग राजमार्ग, आधुनिक पर्ण भोजनशाला, आधुनिक रेस्टोरेंट, पर्ण भोजनशाला का मतलब आधुनिक रेस्टोरेंट, आपड़ा च दर्शनीय, और आपड़ा मतलब बाजार, दर्शनीय दर्शनीय है। अत्र एव राजीवस्य गृहम अस्ति, यहाँ पर ही राजीव का घर भी है। समीपे एव तस्य विद्यालय अस्ति, समीपे एव समीप में ही तस्य उसका विद्यालय अस्ति है। तस्य विद्यालयस्य नाम, उसके विद्यालय का नाम दिल्ली पब्लिक स्कूल रामाकृष्णापुरम अस्ति। उसके विद्यालय का नाम क्या है? दिल्ली पब्लिक स्कूल रामाकृष्णापुरम है। सा राजीवस्य अध्यापिका अस्ति, वह राजीव की अध्यापिका है। सा परिश्रमेण छात्रान् संस्कृत पाठयति, वह परिश्रम से मेहनत से छात्रान् छात्रों को संस्कृतम पाठयति, संस्कृत पढ़ाती हैं। राजीव अपि संस्कृतम पठति, राजीव भी संस्कृत पढ़ता है। तस्मै संस्कृतम पठनं रोचते, उसे संस्कृत पठनम पढ़ना रोचते अच्छा लगता है, किंतु लेकिन तस्य मित्राणि उसके मित्रों को एताम भाषां पठितुम न इच्छन्ति, उसके मित्र इस भाषा को पढ़ने के लिए इच्छित नहीं है, उसको पढ़ने के लिए ललायित नहीं है।
ते संस्कृत भाषां कठिना भाषा मन्यते। वे संस्कृत भाषा को कठिन भाषा मानते हैं। अतः नवमी कक्षायां संस्कृत भाषायाः स्थाने हिंदी भाषां पठितुम् इच्छन्ति। इसलिए नौवीं कक्षा में संस्कृत भाषा के स्थान पर हिंदी भाषा पढ़ने के इच्छित हैं, हिंदी भाषा पढ़ना चाहते हैं। राजीव तान अवगमयति यत् अभ्यासेन किंचित अपि न दुर्लभा। राजीव उन सबको समझाता है यत् कि अभ्यासेन किंचित अपि न दुर्लभा। अभ्यास से कार्य करने से कोई भी कार्य दुर्लभ नहीं होता है। यदि यूयं कक्षायां, यदि तुम सब कक्षायां कक्षा में सावधानेन श्रोतस, सावधानी से सुनोगे, पुनः पुनः च वाचनं करिष्यत और बार बार उसका वाचन करोगे, बार बार पढ़ोगे, तदा संस्कृत भाषा सरला भविष्यति। तो फिर संस्कृत भाषा सरल लगेगी, तभी संस्कृत भाषा सरल होगी। संस्कृत अकादमी द्वारा छात्रवृत्ति प्रमाणपत्रं पारितोषिकम् अपि च प्राप्तं करिष्यत। और संस्कृत अकादमी के द्वारा छात्रवृत्ति प्रमाण पत्र और इनाम प्राप्त करोगे। मित्राणि प्रसन्ना भूत्वा कथयन्ति, मित्रा मित्राणि प्रसन्ना भूत्वा कथयन्ति, मित्र प्रसन्न होकर कहते हैं, शोभनम, बहुत अच्छी बात है। अधुना वयं संस्कृत भाषां न मोक्षयामः। अब हम सब संस्कृत भाषा का त्याग नहीं करेंगे, उसको नहीं छोड़ेंगे। प्रतिदिनम अस्य अभ्यास करिष्यामः, प्रतिदिन इसका अभ्यास करेंगे। सत्यमेव अस्ति यत्, सत्य ही कहा गया है कि उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथे, कि मेहनत करने से ही कार्य पूरे होते हैं, परिश्रम करने से ही कार्य पूरे होते हैं, केवल में मन में इच्छाएँ रखने से नहीं, केवल मन ही मन उसके बारे में सोचने से कार्य पूरे नहीं होते हैं। इसको एक बार और रिपीट कर देते हैं कि आप इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे। एतत् दिल्ली नगरम् अस्ति, अत्र एव राष्ट्रमंडल क्रीड़ा 2010 भविष्यन्ति, तदैव तु दिल्ली सर्वकारः अस्य नगरस्य शोभां वर्धयितुं प्रयत्नशीलः अस्ति। नवीना सेतवः, सुरम्या मार्गा, राजमार्गा, आधुनिक पण्यभोजनशाला, आपणा च दर्शनीया। अत्र एव राजीवस्य गृहम् अस्ति, समीपे एव तस्य विद्यालयः अस्ति। तस्य विद्यालयस्य नाम दिल्ली पब्लिक स्कूल रामकृष्णापुरम् अस्ति। सा राजीवस्य अध्यापिका अस्ति। सा परिश्रमेण छात्रान् संस्कृतं पाठयति। राजीवः अपि संस्कृतं पठ पठति। तस्मै संस्कृतं पठनं रोचते, किन्तु तस्य मित्राणि एतां भाषां पठितुं न इच्छन्ति। ते संस्कृतभाषां कठिना भाषा मन्यते।
अतः नवीं कक्षायां संस्कृतभाषायाः स्थाने हिन्दीभाषां पठितुम् इच्छन्ति। राजीवः तान् अवगमयति यत् अभ्यासेन किञ्चित् अपि न दुर्लभः। यदि यूयं यदि यूयं कक्षायां सावधानेन श्रोतस्य पुनः पुनः च वाचनं करिष्यथ तदा संस्कृतभाषा सरला भविष्यति। संस्कृत अकादमी द्वारा छात्रवृत्ति प्रमाणपत्रं पारितोषिकम् अपि च प्राप्तं करिष्यथ। मित्राणि प्रसन्ना भूत्वा कथयन्ति, शोभनम्, अधुना वयं संस्कृतभाषां न मोक्ष्यामः, प्रतिदिनम् अस्या अभ्यासः करिष्यामः। सत्यमेव अस्ति यत् उद्यमेन हि सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथे। तो यहाँ पर आपका बारहवां पाठ समाप्त होता है। Thank you.